दोस्तों suzlon energy की बात करें, यहाँ पे कुछ बड़ी ब्रेकिंग न्यूज निकल के आ रही है जिनको एक एक करके हम डिस्कस करने वाले हैं। suzlon energy जिसको फिर से एएसएम लिस्ट स्टेज फोर में कर दिया गया है, इसके पीछे क्या रीज़न है, क्यों इसको स्टेज फोर में वापस लेके गए, जबकि इसको धीरे धीरे नीचे लाना था लेकिन ऐसा हुआ नहीं। तो क्या इससे सुजलॉन की सेहत में कुछ फ़र्क पड़ेगा, क्या इससे आगे संभावना गिरावट की बन रही है या फिर एक शानदार तेज़ी फिर आने वाली है, चाहे वो स्टेज फोर में हो, क्योंकि इससे पहले भी स्टेज फोर में था लेकिन स्टॉक ने काफ़ी अच्छी दौड़ लगाई है। तो यहाँ पे इन सारी बातों को समझने की कोशिश करेंगे और क्या इस समय सुजलॉन में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, क्योंकि सुजलॉन बहुत मजबूत है, पचास के आसपास में स्टॉक दिखाई दे रहा है। क्या आने वाले समय में स्टॉक हंड्रेड को क्रॉस करेगा, जानने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो सबसे पहले सुजलॉन के कारोबार की बात कर लेते हैं। स्टॉक की शुरुआत हुई 46.95 पर, पॉजिटिव शुरुआत हुई। कल के क्लोजिंग 46.05 के आसपास थी। इंट्राडे में 47.75 का हाई भी बना, यानी काफ़ी अच्छी दौड़ लगाई। लो है वो 46.50 का है, यानी पूरे दिन में गिरावट नहीं हुई है, सबसे अच्छी बात है। अंत में क्लोजिंग 46.95 पर ही, जहाँ पे 1.95% की तेज़ी बनी, तो लगभग दो परसेंट के आसपास की तेज़ी बनी है। बाजार भी आज काफ़ी ज़्यादा आप देखें तो ऊपर नीचे जो लिखा है। अब यहाँ पे जो सबसे बड़ी बात है, suzlon energy को तेरह तारीख से स्टेज फोर में डाल दिया गया फिर से। अब आप ये देख सकते हो कि यहाँ पे जो सबसे बड़ी बात है कि suzlon energy जिसका ये स्टेज फोर में डालने का कोई मतलब नहीं था इस समय, क्योंकि न तो यहाँ पे ज़्यादा वॉल्यूम बढ़ रहा था और न ही यहाँ पे आप देख सकते हो कि कोई अपर सर्किट या लोअर सर्किट लग रहे थे। आप ये देख ही सकते हो कि लगातार जो इसकी प्राइस है वो धीरे धीरे बढ़ी है, उसमें गिरावट भी हुई है। आप देख सकते हो कि नौ, बारह और तेरह तारीख को लगातार यहाँ पे कुछ गिरावट ज़रूर हुई है और फिर चौदह तारीख से तेज़ी फिर बननी शुरू हुई है। तो यहाँ पे ये जो देखते हो कि कोई लोअर सर्किट अपर सर्किट नहीं लगा, आप ये देख ही सकते हो कि तेरह फरवरी को जब इस स्टेज फोर में डाला गया उस दिन इसमें मात्र two point four four percent की ही गिरावट हुई है। ये बात जरूर है कि बारह फरवरी को इसमें लोअर सर्किट लगा था, लेकिन ये एक ही दिन लोअर सर्किट लगा। इससे पहले नौ फरवरी को इसमें लगभग चार परसेंट की तेज़ी बनी थी, आठ फरवरी को लगभग पॉइंट टू जीरो परसेंट की तेज़ी थी और सात फरवरी को two point six zero percent की तेज़ी थी। तो सिर्फ एक दिन के लोअर सर्किट में इसको स्टेज फोर में लेके गए, ये बात ठीक नहीं लग रही है। ओवरऑल देखें तो वॉल्यूम भी इतना नहीं बढ़ रहा है, वॉल्यूम भी लिमिटेड है, तो वॉल्यूम भी कम है और लोअर सर्किट अपर सर्किट का दौर भी नहीं चल रहा है, तो स्टेज फोर में अभी लेके जाने की ज़रूरत नहीं, लेकिन ले गए तो ये उन्होंने कोई सोच समझ के ही किया होगा।
अब इसकी परफॉर्मेंस देखें तो आठ फरवरी को स्टॉक 49.35 के आसपास था, जहाँ पे पॉइंट टू परसेंट की तेज़ी बनी। नौ फरवरी की बात करें forty seven point three five के आसपास स्टॉक है, जहाँ पे फोर पॉइंट वन परसेंट की गिरावट हुई। बारह फरवरी की बात करें स्टॉक फोर्टी फाइव के आसपास, जहाँ पे फाइव परसेंट का लोअर सर्किट लगा। तेरह फरवरी को स्टॉक फोर्टी थ्री के आसपास है, जहाँ पे टू पॉइंट फोर परसेंट की फिर से गिरावट हुई। और यहाँ पे देखिए कि चौदह फरवरी को स्टॉक forty six point zero five के आसपास, जहाँ पे फाइव परसेंट का अपर सर्किट लगा, लेकिन ये सर्किट फिर आपको खुलता हुआ दिखाई देगा। वॉल्यूम में थोड़ी सी कमी आई है। पिछले एक महीने पहले इसका इलेवन करोड़ का वॉल्यूम था, सिक्स करोड़ की डिलीवरी उठाई गई थी। वन वीक पहले नाइन करोड़ का वॉल्यूम था, फाइव करोड़ की डिलीवरी उठाई गई थी। कल सेवन करोड़ का वॉल्यूम था, फोर करोड़ की डिलीवरी उठाई गई थी, लेकिन आज फाइव करोड़ का ही वॉल्यूम हुआ। तो वॉल्यूम थोड़ा सा कम हो रहा है एएसएम लिस्ट में आने की वजह से। अब यहाँ पे जो बड़ी अपडेट निकल के आ रही है, suzlon energy Nifty five hundred के अंदर सबसे शानदार परफॉर्मेंस करने वाला स्टॉक साबित हुआ। करीब four hundred twenty five percent का इसने बम्पर रिटर्न दिया है। तो देख लो कि यह निफ्टी फाइव हंड्रेड के अंदर शामिल है ये और इसने बहुत ही शानदार रिटर्न दिया है। तो यहाँ पे करीब तेरह निफ्टी के जो शेयर है फाइव हंड्रेड के अंदर जो शामिल है, उन्होंने काफ़ी अच्छा प्रदर्शन किया। उसमें सबसे ऊपर suzlon energy दिखाई देगा, जिसने बहुत ही बेहतर प्रदर्शन किया, सबसे शानदार। यानी निफ्टी फाइव हंड्रेड के जो शेयर है उसमें यह एक तरह से वाकई में रियल गोल्ड साबित हुआ लोगों के लिए। ये नौ रुपये से स्टॉक forty seven point three five तक पहुंचा है, जिसने four hundred twenty six percent का बम्पर रिटर्न दिया है। सबसे बड़ी बात है कि कंपनी के पास ऑर्डर बुक बहुत मजबूत है, लगातार इनके पास बहुत सारे प्रोजेक्ट है जो कंपनी कंप्लीट करते हुए दिखाई देगी। कंपनी कर्ज से बाहर निकल गई और इसी वजह से इसकी प्राइस बढ़ रही है। दूसरी तरफ देखें तो इस बार हमारे इंटरिम बजट में वन गीगावाट के ऑफशोर विंड के लिए जो प्रोजेक्ट का ऐलान सरकार की तरफ से किया गया, जिसके टेंडर जारी किए जाएंगे तमिलनाडु में, तो इसने भी एक पॉजिटिव माहौल बनाया, जिसकी वजह से भी यहाँ पर एक तेज़ी की संभावना है, क्योंकि suzlon energy wind energy sector की लीडर कंपनी है। ये कंपनी दूसरी कंपनियों के लिए प्रोजेक्ट करती है, यानी उनके लिए विंड टर्बाइन इंस्टॉल करती है और उसको life time maintenance service provide करती है, यानी ईपीसी सर्विस प्रोवाइड करती है। अब इससे बात यह है कि किसी भी कंपनी को अगर ये टेंडर मिल जाता है तो उसको सुजलॉन को ही अल्टीमेटली ये काम मिलेगा, उसका पूरा प्रोजेक्ट डेवलप करने का, और इसी वजह से सुजलॉन आने वाले समय कमाल करता हुआ दिखाई देगा। अब एक बड़ी अपडेट और निकल के आ रही है, इरडा के सीएमडी प्रदीप कुमार दास की तरफ से बड़ा बयान दिया गया। उनका कहना है कि आने वाले 2030 तक जो सरकार का गोल है उसको अचीव करना है अगर सीओपी का, तो करीब 30 लाख करोड़ इन्वेस्टमेंट की जरूरत पड़ेगी, यानी बहुत सारा निवेश इस सेक्टर के लिए चाहिए। यानी ये भारी भरकम निवेश आएगा तभी उस गोल को अचीव कर पाएंगे जो सरकार ने अपना गोल सेट किया है। यानी एक तरह से देखें तो बहुत सारा निवेश होने वाला है, ये प्रदीप कुमार दास का कहना है। तो बुधवार के दिन वर्ल्ड बैंक की तरफ से जो एक सेशन ऑर्गेनाइज किया गया था, इस मीटिंग के दौरान उन्होंने ये बड़ा बयान दिया है। प्रदीप कुमार दास का कहना है कि गवर्नमेंट ने बहुत सारी स्कीम भी लाई है जिसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा राह आसान हुई है, बहुत सारा निवेश भी आ रहा है, इसका फ़ायदा आने वाले समय देखने को मिल सकता है और जो सरकार की कोशिश है वो रंग ला सकती है।
अब एक बड़ी अपडेट और निकल के आ रही है। जैसे कि आपको पता होगा, चाहे सोलर एनर्जी हो या विंड एनर्जी, उसको स्टोर करने की ज़रूरत है, वरना वो सारी बिजली वेस्ट हो जाती है। तो ऐसे में बैटरी स्टोरेज की ज़रूरी है। तो ये जो बड़ी अपडेट निकल के आ रही है कि करीब फोर गीगावाट की कैपेसिटी बैटरी स्टोरेज की बन जाएगी 2028 तक। तो क्रिसिल रिपोर्ट की तरफ से, क्रिसिल रेटिंग ने जो रिपोर्ट जारी की है कि जो सरकार ने वीजीएफ जो पॉलिसी लाई है उसकी वजह से बैटरी स्टोरेज की क्षमता बढ़ सकती है। अब इसमें सबसे बड़ी बात है कि जो बैटरी की जो प्राइस है वो नीचे आएगी, तभी इसमें बैटरी स्टोरेज की क्षमता और बढ़ाने की तरफ आगे बढ़ा जा सकता है, क्योंकि अगर बैटरी स्टोरेज बैटरी की प्राइस बढ़ेगी तो ऐसे में कोई भी बैटरी इस्तेमाल नहीं कर पाएगा, क्योंकि बिजली महंगी हो जाएगी। सोलर और विंड एनर्जी की कैपेसिटी दिसंबर 2023 तक करीब 120 गीगावाट के आसपास है और 70 गीगावाट की कैपेसिटी 2019 के पहले थी। तो लगातार कैपेसिटी बढ़ रही है और यहाँ पे जो प्रेडिक्शन लगाया कि 2028 तक 220 गीगावाट की कैपेसिटी इंस्टॉल हो जाएगी सोलर और विंड एनर्जी के माध्यम से, और उसको स्टोर करने के लिए ज़रूरत पड़ेगी तो बैटरी स्टोरेज की क्षमता को बढ़ाना होगा। तो सरकार वीजीएफ स्कीम के तहत 3760 करोड़ का खर्च करके 4 गीगावाट की कैपेसिटी इंस्टॉल करने की कोशिश करी है, ताकि आने वाले समय में जितने भी बिजली की जो खपत है उसको पूरा करने के लिए स्टोर किया जा सके। तो क्रिसिल की तरफ से कहा गया कि जो वीजीएफ है, जो स्कीम लाई गई जिसके तहत जो बैटरी स्टोरेज की जो प्राइस है उसको नीचे लाया जा सकता है करीब 40%, जिससे वो एक रीजनेबल प्राइस पे आ जाएगी और काफ़ी लोग है उसको इस्तेमाल कर पाएंगे। पिछले कुछ समय में बैटरी की प्राइस लगातार नीचे भी आ रही है, जिससे आप देख सकते हो कि इसमें लोगों का रुझान पॉजिटिव बना है और सरकार की तरफ से कुछ बेनिफिट दिया जा रहा है, सब्सिडी भी दी जा रही है। तो क्रिसिल का कहना है कि इससे ये बैटरी स्टोरेज क्षमता प्राप्त की जा सकती है फोर गीगावाट की 2028 तक। अब एक अपडेट और है, यहाँ पे देखिए करीब सुजलॉन ने 400% का बम्पर रिटर्न दिया है। कंपनी ने 20 गीगावाट की कैपेसिटी को पा लिया। 17 कंट्रीज़ के अंदर कंपनी का कामकाज है और 14 इनके पास मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स है। काफ़ी भारी भरकम इनके पास अभी इस समय ऑर्डर है जो लगातार कंपनी पूरा करेगी। इंडिया के टोटल विंड एनर्जी का जो शेयर में अगर देखें तो 33% का शेयर अकेले सुजलॉन का, यानी मार्केट शेयर काफ़ी बड़ा है इसका सुजलॉन का। और ये योगदान इस बात का सबूत है कि आने वाले समय भी इसका कारोबार तेज़ी से बढ़ता हुआ दिखाई देगा। फाइनेंशियल ईयर 15 में कंपनी के ऊपर करीब 18,000 करोड़ का भारी भरकम कर्ज था, जो देख सकते हो कि इस समय पूरा कर्ज खत्म किया है कंपनी ने, और ये इसकी सेहत के लिए बड़ी बात है। अब यहाँ पे अगर हम इसकी फाइनेंशियल हेल्थ को देखें तो जो इसके आप रेटिंग दिए तो इसमें से 5 में से 3 इसको पॉइंट मिलते हुए दिखाई दे रहे हैं, जो काफ़ी अच्छी बात कही जा रही है। अगर 2 स्कोर मिलते हैं तो इससे ये समझ कि उसमें वार्निंग की सिग्नल होते हैं कि रिस्क है, लेकिन अगर 3 इसको पॉइंट मिल रहे तो वो काफ़ी अच्छे कह सकते हैं, एक तरह से बेटर पोजीशन में है और इसमें दाव लगाया जा सकता है। तो कुल मिला के सुजलॉन में निवेश करना चाहिए आपको। आने वाले इसमें सुजलॉन आपको मालामाल कर देगा अगर आप इसको 3 से 5 साल के लिए होल्ड करें तो, क्योंकि आने वाला जो पीरियड है वो ग्रीन एनर्जी के नाम पे होने वाला है। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से बड़े ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friends.